अब द देख सकते हैं अब दोस्तों मेरे 22MM की बैटरी है 357quent की बैटरी है दीध दूसरा कमपणी इस को बोलते हैं काल होड़र चो इसमें बैटरी फिक्स हो जाती है यह मेरा सुरव वो्ःबूर्ड का ब्म français है 440 अंपियर का अब मेरे फ्लिक्स जोन स्लेश। अब मेरे उपर सैट में मानस पॉंट रहेगा मेरा सेल में यह दूसरे वाले में मेरा मैनस पॉइंट रहेगा इसके बाद अब प्लॉस पॉइंट उपर साइड में करेंगे दोस्तों तभी यह सीरीज होगा इसको पहले पहले अरल में कनेक्शन करने के बाद इसको बाद हम सीरीज में करेंगे देख सकते हैं मेरा यह लाश्ट वाले माइनस उपर साड में है माइनस पॉइंट मेरा सेल होल्डर हम इसको कॉल होल्डर को हम अच्छे तरीके से लगा लेंगे मेरे सेल के बीच में गयाफ है जो बैटरी हिट हो तो आपस में ज्यादा टच हो के ना हीट हो यह मेरे पर्ची इसको लिकाल देते हैं अच्छे तरीके से मेरे preserve हो गया दोस्तों देख सकते है अच्छे तरीके से हो गया है यह मेरे देखर तार हैं जो connection करने के लिए हैं यह बहुत हाट तार हैं दोस्तों पहले हम plus point और minus point दोनों को हम अब पहले पहले connection करेंगे इसके बाद series में connection करेंगे लेकित तो पहले तो हम पहले connection किये हैं दोस्तों देखरेंगे दोस्तों मेरे पहलर और series में दोनों connection हो गया देखरेंगे इस साइड में मैंने 8 वोल्ट का यह सिरिज किया है यहां पर 14 वोल्ट का और 12 वोल्ट का दोनों का series मैंने किया है यहां पर अभी आपको चेक करके दिखा रहे है मैनेस पॉइंट है यहां देखरेंगे दोस्तों 16 वोल्ट मिला है यहां पर 8 वोल्ट मिल रहा है अब पीछे के साइड में दोस्तों 12 वोल्ट मिलेगा आपको अच्छे से प्रोब लगाते हैं दोस्तों 12 वोल्ट मिलेगा दोस्तों देखरेंगे दोस्तों मैरे ब्यमस का देखरेंगे डबल टेप चिपका हैं दोस्तों कि मेरे ब्यमस इधर उधर ना हिले अच्छे से fix कर देंगे दोस्तो BMS को इसके बाद हम connection BMS में चालू करेंगे दोस्तो थोड़ा थोड़ा मैं इस पर हम अमरागा कर देते हैं दोस्तो जो मेरा तार है वो अच्छी तरह से चिप के देखने दोस्तो यह मेरा BMS का माइनस पॉइंट है इसको हम connection कर देते हैं BMS का माइनस पॉइंट है और बैटरी का माइनस पॉइंट इसके बाद देखने हैं दोस्तो यह 8 बॉल्ट प्लॉस पॉइंट है अरे दोस्तो सोरी यह 4 बॉल्ट प्लॉस पॉइंट है इसको चार बॉल्ट को हम connection भी कर देखे है पे चार बॉल्ट करनेक्शन करेंगे पहले चार बॉल्ट कंच्छन कर लेते हैं sa दोस्तों मेरे चैनल पर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक करें और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी करें देख रहें दोस्तों माइनस और मेरा 4 वोल्ट दोनों कनेक्शन हो गया यहां पर मेरा 8 वोल्ट है 8.4 वोल्ट है इसको हम connection करते है यह भी प्लस पॉइंट है यह मेरा 8 वोल्ट है इसको हम पीछे सेड में badly में connection कर देंगे दोस्तों electronic समंदी कोई भी काम सीखना चाहते हैं मेरे चैनल को subscribe करें क्योंकि मैं इस चैनल पर electronic समंदी हर वीडियो में डालता रहता हूं repairing से लेके new तक यहाँ पर मेरे दोस्तों 12 वोल्ट का connection करेंगे यहाँ पर मेरे 12.6 वोल्ट है इसको एम connection करेंगे हम नीचे के साइड़ से तार को ले जाएंगे यहाँ पर पीसे साइड में यह मेरे 12 वोल्ट है मेरे दोनु प्रॉप दोस्तो फ्लॉस और मानिस जो दिया है यह मेरे दोनु साइड मेरे बारबॉल्ट है दोनु पर हम कनेक्शन कर सकते हैं कि देखने हैं दोस्तों 12 वोल्ट मेरा कनेक्शन हो गया है यह तार को अच्छी तरह से कर देंगे यहां पर इसके बाद देख रहे हैं हिटिंग ना हो रही है बीमेस में दोस्तों इसके बाद हम 100 वोल्ट कनेक्शन करेंगे यह मेरा तार है दोस्तों यह 100 वोल्ट का है 100.8 वोल्ट पीछे एक साड़ में देख रहे हैं दोस्तों यह मेरा प्लस पॉइंट 14 वोल्ट है दोस्तों मेरा प्लस पॉइंट 14 वोल्ट है दोस्तों मेरा बेमेस का कनेक्शन हो गया है देख रहे हैं दोस्तों कोई हीटिंग भी नहीं हो रही है जो मिरे बेमेस में कंपॉइंट लगा है कोई हीटिंग नहीं हो रही है दोस्तों मेरा कोनेक्शन प्रोपः जुढा है है दोस्तों अगर सब्सम में घृत होगा तो हीटिंग प्रोप में चालू भी गया हम हम साण केक्शन i6 आप को चेक करने से पहले सबुइर सबने यहां पर कनेक्शन आपको दिखा रहे हैं यह मेरा BMS का मानस पॉइंट है और BMS का यह प्लस पॉइंट है जो आठ बोल्टेज है यहां पर देख रहे हैं दोस्तों हमेने सीरीज किया है यह आठ बोल्ट है यहां पर सीरीज किया है देख रहे हैं दोस्तों यहां पर आंगे सा में connection किया है यहां पर देख रहें दोनों तरफ से मैंने series किया है दोस्तु यहां पर देख रहें 4 volt है यहां पर तो ब्लेक वायर लगाया है तो कोई दिक्केत नहीं यह प्लॉस पॉइंट है यहां पर देख है आपको voltage check करके दिखा रहें है आप दोस्तों मेरे बैटरी अभी पूरी चार्ज नहीं है इसलिए बोर वोल्ट मिलेगा आपको यहां पर ग्राउंड है इस पर कोई वोल्टेज नहीं होगा तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना मेरे चैनल पर आये हैं तो सब्सक्राइब करना नोटिकेशन आप